है है जॉइन किजिए हमारे टेलिग्राम चैनल को लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगे लिंक पे क्लिक करके आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते तो हमारे टेलिग्राम चैनल पे Cashback related और latest offer related में post डालता रखता हूँ दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे Telegram चनल को जॉइन कीजिए हेलो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि किसी भी MI phone में हम लोग कोई भी application कैसे hide कर सकते चाहिए अगर आपके वास MIUI 10 भी चल रहा है तो उसको भी कैसे हम लोग उसमें भी कैसे hide कर सकते है application वह भी में इस वीडियो में बताने वाल हो तो यह जो दोस्तों वीडियो है वो पूरा end तक देखना और दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को भी एक लाइक जरूर क बताऊंगा जिनकी मोबाइल में MIUI 11 चल रहा है तो उस मोबाइल में हम लोग कैसे hide कर सकते है application तो यहाँ पर मैं WhatsApp और Telegram यहाँ पर देख सकते है उनको hide करके आपको दिखाऊंगा तो simply आपको करना क्या है setting में चले जाना है पहले आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर लोग को app setting देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर हम लोग के सारे application देखने को मिल जाते हैं तो सबसे लास्ट में app lock का हम लोग को option देखने को मिल जाता है तो उस पर click कर देना है app lock अगर आप first time try कर रहे हैं तो आपको first time try करेगे तो MI mobile में जो account बने होगा तो उसका दोस्तों password डाल देना है ताकि आगे और आगे प्रोसेट कर पाए है अगर आपको pausword नहीं पता है तो आप four got password कर गया भी कर सकते तो अगर first time कर denn तो僕 दो बार pausword जो है ग्राच ऑखर बस तुल यह लगा पाइगे तो यह जो पाइटन डालेंगे आप वही पैटन हम लोग डूड़ने के लिए मतलब जो आप हाइड करने वाले उसको डूड़ने के लिए करने वाले तो simply यहापर मैं अपना पाइटन डाल देता है उसमें यहापर देख सकते हैं एप लोग और हाइड आप का हम लोग को दो ओप्शन देखने को में जाता है तो दोस्तो यही पैटन आपका हाइड आप लोग को भी यूज हो सकता है तो simply हम लोग को क्यारणा क्या है जो भी अप्लिकेशन हाइड करेंगे फॉर्स टाइम तो आपको कुछ सामने इंटरफेस देखने को मिलेगा जिससे अब लोग कैसे आप लोग फिर से मतलब जो अप्लिकेशन ढूंड सकते उसके बारे में बताए गया तो simply मैं आप आपको दिखा देता हूँ यहापर देख सकते जो दोने वाटसप और टेलिग्राम है वो हाइड हो चुक है तो दोस्तों इसको हम लोग अभी फिर से कैसे ढूंड सकते हैं मतलब कैसे यूज कर सकते हैं वो मैं आपको बादा देख तो आपको करना क्या है चो होम स्क्रीन रहेगा उस पर बस आपका दो फिंगर लेने और उसको सिंप्ली ऊपर कर देना है मैं अब यह आपको दिखा देता हूँ कि कैसे इसको करना है दोनों यह से फिंगर लेने और इसको ऊपर किदर खीचना है तो दोस्तों यहाप देख सकते हैं आपका जो एप लोग हाइड किये आपने वह यहापर इंटरफेस को जाएगा त देकी सिंप्ली यहापर मैं इसको खोल देता हूँ को देख सकते हैं दोनह यह जो फिर इप्लिक न फी उपर कर दिने है दोस्तों नॉर्मल करने के बाद आपका जो फिर से यहापर देख सकते हैं एक नैकिशन नही दीखर है जो अभी आप मतलब आंными यह आप करेंगे वह आपको देखने को मिल जाएकि तो इसे तरग अप MIUI 11 में कोई भी एप्लिकेशन हाइड कर सकते कि अभी मैं आपको MIUI 10 के बारे मता हूंगा कि उसमें कैसे application hide कर सकते हैं तो दोस्तों मैं दूसरे mobile में जिसमें मेरा MIUI 10 है तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं आपको setting में जाके दिखा देता हूँ कि इसमें MIUI 10 चल रहा है फिलाल के लिए यह भी Redmi 5AE है तो दोस्तों इसमें मैं यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग में जाके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर MIUI 10 चल रहा है इसमें तो इसमें हम लोग कैसे hide कर सकते हैं वह आपको बताने वाला हूँ इसमें थोड़ा setting अलग है क्योंकि यह थोड़ा MIUI older version है तो आपको इसमें भी करना है सेटिंग में चले जाना है और सबसे लास्ट में app lock का option दिखेगा तो app lock के option पर आपको क्लिक कर देना है आपको जो भी password pattern रहेगा अगर आपने नहीं create किया है तो आपको create करना पड़ेगा जो भी password pattern है उसको डाल देना है और आपको यहाँ पर corner में setting का option देखने को मिल तो आपको इसको blue में convert कर देना है उस पर click करने के बाद manage hide app का option मत खुल जाएगा तो उस पर click करने के बाद आपको जो भी application hide करना है तो उसको आप blue कर देना है यहाँ पर on कर देना है simply यहाँ पर देख सकते हैं मैंने google पर को इसको on कर दिया तो दोस्तों यह application अभी hide हो तो दोस्तों फिर से हम लोग दो उंगली लेंगे और इसको फिर से यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा screen पर करेंगे तो हमारे जो app lock या फिर app hide किया है वो section खुल जाता है और यहाँ पर देख सकते है hide app में हम लोग को google पर application देखने हो क्यों में जाता है फिर से manage app में चले जाना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और टेलिग्राम चैनल को भी जॉइन नहीं किया तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारी टेलिग्राम चैनल को भी जॉइन कर लिजे और दोस्तो हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं तो गाइस इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद